अम्बे तू है जगदम्बे काली, जय दुर्गे खप्पर वाली, तेरे ही गुण गाए भारती ओ मैया, हम सब उतारे तेरी आरती ओ दुर्गे, हम सब उतारे तेरी आरती। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ममता तिवारी और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल mamtasway में। कैसे हैं आप सब? तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखिए। तो चलिए, आज हमारा नवरात्रि का चौथा दिन है, जो कुष्मांडा माता की हम पूजा करते हैं, माता के चौथे स्वरूप की। तो कुष्मांडा माता की पूजा विधि और माता को कौन से रंग के वस्त्र धारण करके हमें पूजा अर्चना करनी चाहिए, माँ को भोग में हमें क्या चढ़ानी चाहिए और कथा को हम इस वीडियो में जानेंगे। तो आप बने रहिए मेरे साथ मेरे चैनल पर। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो कुष्मांडा माता की पूजा हम चौथे दिन करते हैं। इस दिन सुबह जल्दी उठकर हमें स्नान कर हाथों में फूल लेकर देवी को प्रणाम करना चाहिए। इसके बाद हम व्रत पूजन का संकल्प लेते हैं और फिर हम कुष्मांडा माता की पूजा करते हैं। और फिर माँ कुष्मांडा सहित समस्त स्थापित देवी देवताओं की हम पूजा करते हैं। फिर माता की कथा सुनते हैं। इनके मंत्रों का जाप भी हमें करना चाहिए और ध्यान से इनकी कथा को सुनना चाहिए। अंत में आरती आपको अवश्य करनी चाहिए। जब भी आप माता की पूजा करिए तो आरती करना बिल्कुल मत भूलिए। नवरात्र के दौरान हर दिन का अलग-अलग महत्व है और देवी के हर स्वरूपों की हम पूजा करते हैं। तो आज हम चौथे दिन माँ कुष्मांडा की पूजा करते हैं, जिसमें देवी माँ को नारंगी रंग बहुत अधिक पसंद है। तो अगर आपके पास नारंगी वस्त्र है तो आप ज़रूर पहनिए और उनको घर से बने हुए कुछ भी मीठा चीज़ उनको भोग में लगाएं। अगर मालपुआ वगैरह भी आप बना सकते हैं तो माँ कुष्मांडा को आप अवश्य चढ़ाइए। माँ कुष्मांडे का हम चौथे दिन व्रत कथा भी जान लेते हैं कि कैसे है। पौराणिक मान्यता के मुताबिक माँ कुष्मांडा से तात्पर्य कुम्हड़ा कहा जाता है कि संसार में दैत्यों के अत्याचार से मुक्त करने हेतु माँ दुर्गा ने देवी कुष्मांडा का अवतार लिया था। इस देवी का वाहन सिंह है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार देवी कुष्मांडा ने ही इस संसार की रचना की थी। यही कारण है कि इन्हें सृष्टि के आदि स्वरूपा और आदि शक्ति भी कहा जाता है। कहा जाता है कि शुरुआती में हर ओर अंधेरा व्याप्त था, तब देवी ने अपनी मंद हंसी से ब्रह्मांड की रचना की थी। अष्टभुजा देवी अपने हाथों में धनुष, बाण, कमल, पुष्प, कमंडल, जप, माला, चक्र, गदा, अमृत से भरपूर कलश रखती हैं। भगवान सूर्य को कुष्मांडा माँ का निवास स्थान माना जाता है। साथ ही कहा जाता है कि देवी के इस स्वरूप की पूजा करने से भक्तों के सभी दुख खत्म हो जाते हैं। मान्यता है कि जो व्यक्ति विधि विधान से माँ की पूजा करता है, देवी के तेज के प्रताप से वो रोग मुक्त हो जाता है। ऐसा माना जाता है कि सच्चे मन से देवी की आराधना करने से यश, बल, आयु और सम्मान और स्वास्थ्य में वृद्धि होती है। इसलिए इस देवी को कुष्मांडा और माँ कुष्मांडा के नाम से ये प्रचलित हैं। आशा करती हूँ कि इस वीडियो से आपको लाभ मिलेगा। तो फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और प्रेम से बोलिए जय माता दी।